हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा छोटी बुनाई का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। इस डिज़ाइन को आप जेंट्स स्वेटर, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, frock, kurti, cap, muffler, baby blanket किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको पाँच के मल्टीपल फंदे लेकर चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। पाँच के मल्टीपल देखिए, आप इसमें पाँच फंदे गिन लीजिए, फिर से पाँच, फिर से पाँच, फिर से पाँच, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और सिर्फ छः सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई है, वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बुनना बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं चौंतीस फंदे, पाँच के मल्टीपल करके और चार फंदे एक्स्ट्रा। तो आप अपने प्रोजेक्ट लिए कोई भी बॉर्डर बना लीजिए। बॉर्डर के बाद जो फंदे बढ़ाने हो तो इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ाकर सीधी साइड से इस डिज़ाइन को शुरू करना है। तो डिज़ाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो देखिए एक, दो और ये तीन, इस तरह से स्टार्टिंग में आपके ये तीन फंदे उल्टे आएंगे। अब यहाँ से हमारा ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। धागा अपनी तरफ ही रहे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो और ये तीन। अब दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ ही है, एक और ये दो। ये देखिए स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने जो डिज़ाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करेंगे। तीन फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो और ये तीन। फिर दो फंदे उल्टे बनाएंगे। और इस बात का आप ध्यान रखिए, यहाँ से यहाँ तक जब ये धागा जाएगा तो ये हल्का सा लूज होना चाहिए, ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए। देखिए एक और ये दो। फिर से हम इसी डिज़ाइन को रिपीट करेंगे, एक, दो और ये तीन फंदे स्लिप करेंगे और फिर दो फंदे उल्टे बनाएंगे। फिर से तीन फंदे इस तरह से स्लिप करेंगे, इनको बुनना नहीं है, ऐसे ही उतार लेना है। फिर दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। फिर तीन फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो और ये तीन।
फिर दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। फिर से तीन फंदे हम स्लिप करेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएँगे। आपके जितने भी फंदे हों, यही पाँच पाँच फंदे का डिजाइन बार बार बनाते जाइए और लास्ट में आपका एक ही फंदा बचेगा, इसे आप उल्टा ही बुन दीजिए। तो पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई, दूसरी सिलाई उल्टी साइड पर। दूसरी सिलाई पर जो बनाए हुए फंदे हैं उनको हम उल्टा बुनेंगे, जो स्लिप किए हुए हैं उनको हम फिर से स्लिप करेंगे। तो दूसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। एक, दो और ये तीन। ये स्टार्टिंग के तीन फंदे इस तरह से उल्टे बुनने के बाद धागे को पीछे की तरफ करेंगे, तीन फंदों को इस तरह से स्लिप कर देंगे। अब इसके आगे से धागे को वापस अपनी तरफ करेंगे और इसे यहाँ थोड़ा सा लूज छोड़ दीजिएगा और फिर हम ये दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो। ये स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर ये हमने पांच फंदे का डिजाइन बनाया है, इसी को बार-बार रिपीट करेंगे। देखिए धागे को पीछे की तरफ करेंगे, एक, दो और ये तीन फंदों को स्लिप करेंगे। इसके आगे से धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे और फिर हम इन दो फंदों को उल्टा बुन देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, धागा पीछे की तरफ, एक, दो और तीन फंदे स्लिप करेंगे। इन तीन फंदे के आगे से धागे को इस तरह से वापस अपनी तरफ कर लेंगे। ये थोड़ा सा लूज छोड़ दीजिए और इन दो फंदों को आप उल्टा बनाइए। फिर धागे को पीछे की तरफ करेंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, धागा इसके आगे से अपनी तरफ ले आएंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे। आपके जितने भी फंदे हों यही पांच पांच फंदे का डिजाइन आप इसमें बार बार रिपीट कीजिएगा। धागा आपने ऐसे पीछे करना है, तीन फंदों को ऐसे स्लिप करना है, इसके आगे से धागे को वापस अपनी तरफ कर लेना है, दो फंदे उल्टे। लास्ट में फिर आपका एक ही फंदा बचेगा, इसे भी आप उल्टा ही बुन दीजिए। तो दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। तीसरी सिलाई है और सीधी साइड है। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब देखिएगा स्टिच के बाद दो फंदे फिर हम उल्टे बुनेंगे, एक और ये दो, धागा पीछे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। स्टिच के बाद दो उल्टे तीन सीधे। बस इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, तीन फंदे ये सीधे।
फिर से धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे और तीन फंदे ये सीधे। पूरी सिलाई में अब आपने ऐसे ही बनाते हुए जाना है। इस सिलाई पर हमें कोई भी फंदा स्लिप नहीं करना है। दो उल्टे, तीन सीधे, ऐसे करते हुए इस सिलाई को हमें कंप्लीट करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से तीसरी सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। चौथी सिलाई है और इसकी उल्टी साइड है। उल्टी साइड से चौथी सिलाई को हम बिल्कुल उल्टा बुनकर कंप्लीट करेंगे। इसमें भी हमें कोई फंदा स्लिप नहीं करना है। सभी फंदों को उल्टा बुनते हुए फोर्थ सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए, चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देखिए कि कैसे कंप्लीट करेंगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। एस्टिच के बाद दो फंदे ये उल्टे, धागे को पीछे करेंगे। अब ये जो तीन फंदे सीधे हैं, इसमें से एक फंदे को हम ऐसे सीधा बुनेंगे। ये जो इसके बीच वाला फंदा है, इन दोनों धागे के नीचे से हम सिलाई डालेंगे, फिर बीच वाले फंदे में सिलाई लेंगे, इसे इस तरह से सीधा बुनेंगे और दोनों धागे के नीचे से सिलाई को निकाल देंगे। अब इस बीच वाले फंदे को ऊपर वाली सिलाई से उतार देंगे, फिर ये एक फंदा सीधा। ये देखिए एस्टिच के बाद यहाँ से यहाँ तक हमने ये पांच फंदे का डिजाइन बनाया है। अब इसी डिजाइन को बार-बार रिपीट करना है, तो ध्यान से देखिएगा। दो फंदे ये उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे करेंगे। ये जो तीन फंदे सीधे हैं, इसमें से एक फंदे को ऐसे सीधा बुनेंगे। बीच वाले फंदे को बुनने के लिए देखिए इन दोनों धागे के नीचे से ऐसे सिलाई लेंगे, फिर बीच वाले फंदे में सिलाई डालेंगे, इसको सीधा बुनेंगे और दोनों के नीचे से ऐसे निकाल देंगे। अब इस फंदे को सिलाई से ऐसे उतार देंगे, फिर ये एक फंदा सीधा। फिर से यही पांच फंदे का डिजाइन बुनेंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, जो तीन फंदे सीधे हैं इसके पहले सीधे को ऐसे बुन लेंगे। अब ये जो बीच वाला फंदा है, इन दोनों धागे के नीचे से ऐसे सिलाई डालेंगे, फिर बीच वाले फंदे में सिलाई लेंगे, इसको सीधा बुनेंगे और दोनों धागे के नीचे से ऐसे निकाल देंगे। अब इस फंदे को हम ऐसे सिलाई से उतार देंगे।
अब ये एक फंदा सीधा। फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागे को पीछे लेकर जाएंगे। ये जो तीन फंदे सीधे हैं, एक फंदे को ऐसे सीधा बुन लेंगे। ये जो बीच वाला फंदा है इसको बुनने के लिए दोनों धागे के नीचे से सिलाई डालेंगे। फिर इस फंदे को लेंगे, इसे सीधा बुनेंगे और दोनों के नीचे से ऐसे निकाल देंगे। फिर ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, तीन फंदे सीधे जो हैं इसके पहले फंदे को ऐसे बुनेंगे। बीच वाले फंदे को बुनने के लिए दोनों धागे के नीचे से सिलाई डालेंगे। फिर इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे और इन धागे के नीचे से फंदे को निकाल देंगे। फिर एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, इन दोनों धागे के नीचे से सिलाई लेंगे। बीच वाले फंदे को सीधा बुनेंगे और फंदे को दोनों धागे के नीचे से वापस निकाल देंगे। फिर एक फंदा सीधा और लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा ही बुन दीजिए। पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई है और उल्टी साइड है। धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए आप इसकी छठी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड, छः सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। छः सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। अब इन्हीं छः छः सिलाइयों को बार बार रिपीट कीजिए तो बहुत ही प्यारा सा आपका डिजाइन बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए एस स्टिच, उसके बाद दो फंदे उल्टे, फिर हम धागा अपनी तरफ रखेंगे, तीन फंदों को स्लिप करेंगे और धागा अपनी तरफ ही रखेंगे और फिर दो फंदे उल्टे, फिर तीन स्लिप करेंगे और धागे को हमें पीछे बिल्कुल भी नहीं लेकर जाना है, अपनी तरफ ही रखना है और दो उल्टे बना देने हैं। इस तरह से ये डिजाइन रिपीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.